EPS मार्फथ रोजगारी का लागी कोरिया जाना नेपाल बाठ एक लाग 43,000 भनदा बड़ी को आवेदन परेकोुछ EPS साखा का अНुसार दक्षिन कोरिया जाना का लागी आवेदन दिने को संक्या यो फाल समक्य सबज भनदा बड़ी हो सुक्रवार राती बारा बजे समा हाल समके अत्यादिक आवेदन परेको हो। दक्षिन कोरिया ले सन्दू हजार तेजका लागी उत्पादन तर्फ पंदर हजार 448 चना कामदार मागे कोछ। उत्पादन का अलावा दक्षिन कोरिया ले सीप बिल्दिंग कमपनी रा क्रिसी तर्फ पंदी नेपाली कामदार लोईजा दे आयकोछ। परेक्षिन कोरिया ले सीप बिल्दिंग को परेक्षिया माँ असफल भायका परेक्षिया रूलाई उत्पादन तर्फा को परेक्षिया माँ सामेल हुना बंचित गराईगे कोछ। उनिहरूले पनी फाराम भर्ना पायको खंडमा आवेदा को संक्या एक लाग बहत्र हजार भंदा धेरे पुग्मेश। उनिहरूल का लागी पनी चुटे समय तोके रावेदान खुला गने तयारी भहिर आएको एपियस साखाले जनाया कोछ। और बड़ी पुजी बाहीरी दै। 2023 मा मात्रै एक अर्ब बड़ी नेपाली रुपया लईजाने भहायको हो। तेस पची मात्रै उनिहरूको नाम रोस्टर मा चड़ाए नेचा। रोस्टर मा नाम चड़े का हरूको विवरन रोजगार दाथा काहा बुग्छा। तेस पची सम स्विकृती जारे करेंचा अनि मात्रै विजा प्रक्रिया अगी बढ़्चा। कमाई कस्तो हुन्चा। बईदिसिक रोजगार विवाक का अनुसार दक्षिन कोरिया अन्य गंतेव्य मुलुक भंदा आमदाने का हिसाबले रामर हुन्चा। आट खंटा का अतिरिक्त काम गर्नी अवसर पायको खंडमा चार देखी अधिक्तम पांच लाग समा मासिक कमाई हुने गर्दसा।